दोस्तों आपने अभी तक past indefinite tense के बारे में बढ़ाता कि उसके sentence को हम active से passive voice में कैसे change करते हैं आज मैं आपको past continuous tense के बारे में बताता हूँ आज चलते हैं सीथे बिलक बोर्ड की और नमबर फाइव Past continuous tense हर वार की तरहें इसमें भी हम एक इन्वाक्स होनाएंगे उसको दो भाग में डिवाइड करेंगे पहला भाग होगा active voice दूश्रा भाग होगा passive voice नमबर वन active voice की साय करिया present सुरी पाष्ट continuous में होती है बाजवर और इसमें होती है बाजवर प्लस विंग करिया होती है इसमें करिया की third form और इसमें होती है करिया की third form अब चलते हैं सीधे structure की और सबसे पहले object प्लस बाजवर प्लस विंग प्लस करिया की third form प्लस अरपियस प्लस वाई प्लस subject हम चलते हैं एक्जमपल की और हो नमबर वन एक्जमपल ही वाज इटिंग दा फूर सबसे पहले object तो object है दा फूर वाज की वर वाज विंग क्रिया की third form तो क्रिया ये है इटन आरपियस तो आरपियस विसलर है नहीं है वाई subject एका हम नमबर टू आई वाज नौट आई वाज नौट वाज की वर वाज नौट विंग वाज भी तर फूर्म तो फ्लॉन आरपियस है नहीं है वाई का वाई subject आई है तो आई का मी नमबर टूर्टी interrogative sentence वाज ही कट दा एपल कोसन माद सबस्ते पहले object तो object नहीं आएगा इस वार हमें चाहिए साय करिया साय करिया हमारी क्या है वाज object क्या है दाएपल तो क्या आएगा वाज फिर object दाएपल विंग का विंग क्रिया की तरफॉं क्रिया है कट कट की चीनोफॉं कट होती है आरपियस है नहीं है वाज का वाज सबजड ही ही का हिम और कोशन माद का कोशन माद नमबर फोर वाज सी वाज वाज सी ड्रिंक दा मिल्क वाज का वाज object है दा मिल्क तो इसलिए आएगा वाज दा मिल्क वींग ड्रिंक की तरफाम होती है ड्रंक इतना होगी है वाज का वाज की का हर कोशन माद का कोशन माद दोस्तों अगर आपको पास्ट कंटीनूर स्टैंस में कहीं भी प्रोग्रम आ रही हो तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लख सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगती है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए अब हमारे चैनल इस पार इंगले क्लासिस को सबस्क्राइब कीजिए कि झातो लग्रेक सबस्केजिए